अयोध्या के बहुचर्चित नाबालिग बच्ची से गैंगरेप मामले में तथाकथित जो समाजवादी पार्टी के नेता को आरोपी बनाया गया था, कल कोर्ट में इसकी रिपोर्ट दाखिल की गई है और बच्ची के भ्रूण से जो DNA मैच कराया गया था उसमें आरोपी नेता मोइन खान का DNA उस बच्ची से मैच नहीं किया है। अब इसको लेकर एक बार फिर से सियासत शुरू हो गई है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता Udayveer Singh जी हैं। उदयवीर जी, जिस नेता पर इतना बवाल हुआ, उसकी बेकरी को तोड़ा गया, घर तोड़ा गया, बुलडोजर चला गया, विधानसभा तक में मामला उठा, अब उस नेता का DNA भी मैच नहीं कर रहा है। क्या कहना है समाजवादी पार्टी का और कैसे अटैक करेंगे भारतीय जनता पार्टी पर?
देखिए, उस कस्बे के लोग, उस जनपद के लोग, उनके परिवार के लोग पहले दिन से ये कह रहे थे कि वो लड़का जो उनके साथ उनके यहाँ काम करता था, राजू खान, वो उसका उसका संबंध था, वो स्वीकार कर रहा था और उनको गलत फंसाया गया है और DNA की मांग भी उन लोगों ने की थी और DNA की मांग को हम लोगों ने भी दोहराया था। जैसा गांव वालों ने कहा था, जैसा फैजाबाद के आम लोगों में बात थी कि इसमें पुलिस ने राजनीतिक भेदभाव के चलते फंसाया है और जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी के विधायक इसमें सक्रिय थे, पीड़िता से लेके सारे लोगों को घेरे हुए थे और पुलिस पूरा अपने कब्जे में ली थी सारी परिस्थितियों को, उससे ये शक था कि ये गलत फंसाया गया है और इस DNA ने की रिपोर्ट ने ये साबित किया। और सिर्फ इस रिपोर्ट ने नहीं, जिस तरीके से रिपोर्ट आई, क्योंकि DNA की रिपोर्ट टेस्ट तो बहुत दिन हो गया, वो रिपोर्ट नहीं आई। बार बार लोग कहते रहे कि बाकी टेस्ट की रिपोर्ट आ रही है, इस इस केस की DNA रिपोर्ट क्यों नहीं आई। जब हाई कोर्ट ने तलब कर ली रिपोर्ट, पुलिस ने चार्जशीट भेजने में DNA रिपोर्ट के आने का इंतज़ार नहीं किया और बिना DNA की रिपोर्ट के भेज दी। तो इससे ये बात भी पहले से कही जा रही थी कि पुलिस को मालूम था कि DNA रिपोर्ट नेगेटिव है, इसलिए रिपोर्ट आने का इंतज़ार नहीं किया, चार्जशीट भेज दी। तो जो सब परिस्थितियां हैं पूरी, वो स्पष्ट तौर पे बता रही हैं, इशारा कर रही हैं कि गांव वालों की बात ज़्यादा सच थी, उनके परिवारों की बात ज़्यादा सच थी, पुलिस की कहानी झूठी है। मामला कोर्ट में है, एक बार पुलिस मुकदमा लिख देती है तो कोर्ट से ही झूठा और सच्चा और दोषी और निर्दोष का फैसला होता है, तो वो वहाँ से होगा। लेकिन पूरे प्रदेश में जो प्रचार चल रहा है कि जहाँ भी समाजवादी पार्टी का नेता कार्यकर्ता यादव मुसलमान किसी छोटी सी घटना के आसपास मिल जाए तो उस घटना को पूरा बड़ा चढ़ा के उसी को मुख्य अभियुक्त बना दो।
तो मतलब सरकार के दबाव में आपको लगता है सब कुछ किया गया, अवधेश प्रसाद का करीबी होना मोइन खान के खिलाफ गया, समाजवादी पार्टी के नेता नहीं होते तो शायद उनको नहीं फंसाया जाता।
अगर अकेले अवधेश प्रसाद जी का विषय नहीं है, दूसरे भी जनपदों में जो समाजवादी पार्टी के नेता का नाम जुड़ा है, पार्टी का नाम जुड़ा है, और उससे मुख्यमंत्री से लेके सारे लोग, हाथरस की घटना हुई, भोले बाबा के सत्संग में एक दुर्घटना हुई, उसमें तुरंत मुख्यमंत्री ने जाके सीधा नाम लिया, अखिलेश यादव जी की तरफ इशारा करते हुए कहा कि उनका फोटो किस नेता के साथ है हम जानते हैं, और ढूंढने जाने लगे कि यादवों को इसमें आरोपी बनाया जाए। लखनऊ की घटना हुई गोमती नगर की, जैसे ही घटना हुई चार लोग पकड़े गए, सोलह लोग आरोपी थे, केवल दो लोगों का नाम लिया, एक यादव एक मुसलमान का। और विधानसभा के अंदर मुख्यमंत्री जी ने खुद नाम लिया और कहा कि सद्भावना ट्रेन नहीं चलेगी, बुलेट ट्रेन चलेगी। तो एक मुख्यमंत्री अगर सदन में खड़े होकर ऐसी बातें बोल रहा है तो क्या प्रशासन इससे प्रभावित नहीं होता? क्या इससे उनका एजेंडा मालूम नहीं चलता? सबको मालूम है। और इस मामले से कुछ खुलासा हुआ है, आने वाले समय में आप देखेंगे और भी केसों में न्यायालय के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी की सरकार एक्सपोज होगी कि ये पुलिस कानून व्यवस्था को कंट्रोल करने का काम नहीं कर रही, ये समाजवादी पार्टी के खिलाफ षड्यंत्र कर रही है, उनकी इमेज खराब करने की कोशिश कर रही है। और एक ऐसी निकम्मी सरकार जिसके पास अच्छा काम करने का कोई ट्रैक रिकॉर्ड नहीं है, उसके पास कोई ऐसा रिकॉर्ड नहीं जिसके आधार पर वो चुनाव लड़ने जाएं, उसके लिए एक माहौल बना रही है कि समाजवादी पार्टी के खिलाफ एक नेगेटिव माहौल बना के चुनाव में जाया जाए।
अंतिम सवाल, इस मामले को लेकर दोनों तरफ से चैलेंज किया गया था। आ, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने ट्विटर ट्वीट करके ये चैलेंज किया था कि आप DNA करवाओ अगर आप सच्चाई जानना चाहते हो। विधानसभा में मामला उठा और मुख्यमंत्री ने इस चैलेंज को एक्सेप्ट किया। अब सच्चाई आने के बाद, ये जो रिपोर्ट आने के बाद अब क्या होगा, आगे क्या मांग करती है समाजवादी पार्टी?
हम लोग तो न्याय की मांग करते रहे हैं और सत्य की पे रास्ते पे चलने की बात हम करते रहे हैं, करेंगे। मुख्यमंत्री जी को इससे कोई मतलब नहीं है। भारतीय जनता पार्टी की दोनों सरकारों का कोई भी डिपार्टमेंट काम नहीं कर रहा, सारे बजट खा रहे हैं, बेईमानी भ्रष्टाचार में लिप्त हैं। केवल एक ही विभाग काम कर रहा है, वो है सूचना विभाग। सूचना विभाग के माध्यम से वो लगातार गलत दुष्प्रचार करना, गलत फैलाना, पुलिस के माध्यम से पुलिस का एकदम गलत प्रयोग करके दुष्प्रचार करने में लगे हैं, लगे रहेंगे। इसके अलावा मुख्यमंत्री जी में की मुझे क्षमता नहीं लगती कि वो सत्य को स्वीकार करेंगे और अपनी गलती मानेंगे, क्योंकि अब तक तो उन्होंने कभी गलती मानी नहीं है।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। आ, समाजवादी पार्टी के नेता Udayveer Singh जो ये बता रहे हैं कि इस पूरे मामले में शुरुआत से ही सवालों के घेरे में सरकार की भूमिका थी, पुलिस ने दबाव में काम किया, लेकिन कोर्ट के हस्तक्षेप के बाद अब मामले में दूध का दूध और पानी का पानी साफ हो गया है। कैमरा पर्सन दुर्गेश के साथ विपिन चौबे, TV9 Bharatvarsh, लखनऊ।